Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम वर्ल्ड जियोग्राफी, ठीक है, वर्ल्ड जियोग्राफी का जो आज टॉपिक है वो खनिज खनिज संसाधन से जुड़ा हुआ है। ठीक है, खनिज संसाधन के अंतर्गत आज हम पढ़ेंगे कोयला, यानी विश्व के जो प्रमुख कोयला क्षेत्र हैं उनके बारे में जानेंगे। फ्रेंड्स, आपको बता दें कि UPPCS और UPSC, RO/ARO और अदर स्टेट पीसीएस में ऐसे परीक्षाएँ, ऐसे परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। हम क्या करते हैं कि अक्सर जो आर्थिक की वाला जो भूगोल का आर्थिक क्षेत्र है, ठीक है, जैसे इकोनॉमिक्स ज्योग्राफी करते हैं, वे वाला पार्ट हम छोड़ देते हैं। अक्सर वहाँ से दो तीन ऐसे प्रश्न होते हैं जो पूछे जाते हैं। ठीक है, और यदि इस चैप्टर को हम पढ़ कर ना जाएं तो प्रश्न छूट जाता है। ठीक है, तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम आज पढ़ेंगे कोयला से संबंधित। आपको बता दें जो कोयला है कहाँ पर पाया जाता है, किस प्रकार के चट्टानों में पाया जाता है। तो ध्यान रखिएगा, कोयला जो है अवसादी क्रम के चट्टानों में पाया जाने वाला संसाधन है। और अवसादी जो शैल होता है एक प्रकार से ये परतदार शैल होता है। परतदार शैल क्या होता है, जब नदियों या फिर अन्य किसी माध्यम से जब अपरदित होकर जो अवसाद है किसी नदी घाटी में, किसी नदी घाटी में जब वो जमा हो जाता है तो धीरे-धीरे कई वर्षों बाद वो ताप व दाब के कारण वो कोयला, पेट्रोलियम व गैस आदि क्षेत्र गैस के रूप में बदल जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। देखिए, जो अवसादी शैल होता है उसमें जीवाश्म, जीवाश्म पर्याप्त या फिर कह सकते हैं जीवाश्म जो है भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और अवसादी शैलों में ही खनिज तेल जिसे हम पेट्रोलियम है ना, पेट्रोलियम और जो गैस होते हैं वो किस प्रकार के चट्टानों में पाया जाता है, तो भी जो परतदार अवसादी शैल होते हैं उनमें ही पाया जाता है। ठीक है, परतदार और जो अवसादी शैल होते हैं उनसे और किस प्रकार की चीज़ें पाई जाती हैं, तो ध्यान रखिएगा कि कोयला हो गया, स्लेट, स्लेट भी जो है वो अवसादी क्रम के चट्टानों में पाया जाता है। संगमरमर, ठीक है, संगमरमर एक प्रकार से कायांतरित क्रम की चट्टानें हैं जो अवसादी क्रम की चट्टानों के रूपांतरित होने के बाद होता है। नमक हो गया, पेट्रोलियम आदि जो है अवसादी व परतदार चट्टानों से संबंधित हैं।
आगे देखिए कोयला और जो चूने का क्षेत्र पत्थर है ये भी अवसादी क्रम के चट्टानों में ही पाया जाता है। ठीक है, जो चूने का पत्थर है, चूने चूना पत्थर जिसे कहते हैं, वो भी एक प्रकार से अवसादी क्रम के चट्टानों में ही पाया जाने वाला है। ठीक है, आगे देखेंगे जो कार्बन और उनकी कठोरता के आधार पर, कार्बन की मात्रा और कठोरता के आधार पर कोयला को जो है, कोयला चार प्रकार के होते हैं, जिनमें कि सबसे पहला एंथ्रासाइट कोयला, जो कि कोयला में सभी कोयला में ये सर्वोत्तम सर्वोत्तम प्रकार का कोयला है, जिसमें नब्बे से पंचानवे प्रतिशत जो है कार्बन की मात्रा पाया जाता है। वही जो दूसरे क्रम की कोयला है वो है बिटुमिनस क्रम की कोयला, जिनमें सत्तर से लेकर नब्बे प्रतिशत तक कार्बन की मात्रा पाया जाता है। और तीसरा है लिग्नाइट कोयला। लिग्नाइट कोयला को हम भूरा कोयला के नाम से भी जानते हैं, जिनमें 40 से 45 प्रतिशत तक कार्बन की मात्रा पाया जाता है। और चौथे क्रम का जो चट्टा कोयला का प्रकार है उसे पीट प्रकार की कोयला कहते हैं, जो कि निम्न स्तर का एक कोयला है। निम्न यानी इनमें जो कार्बन की मात्रा होती है वो सबसे कम होती है। ठीक है, या फिर इसे घटिया किस्म का कोयला कह सकते हैं, जिनमें ज़्यादातर जब हम इसे जलाते हैं तो इनमें से धुआँ बहुत ज़्यादा उत्सर्जित होता है, जो कि कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा मात्रा में सल्फर वगैरह इसमें से निकलते हैं। ठीक है, तो इतने अच्छे प्रकार के कोयला नहीं होता है। तो ये चार प्रकार के कोयला होते हैं जिनमें कि उनके कार्बन की मात्रा और कठोरता के आधार पर है। आगे देखें, ये विश्व में जो कोयला के उत्पादन और जो भंडारण का के मामले में जो देश हैं जहाँ से अक्सर प्रश्न पूछा जाता है फ्रेंड्स, इसे हमें अपडेट करते रहना चाहिए क्योंकि ये आंकड़े बदलते रहते हैं। ठीक है, प्रश्न कब पूछा गया है और हो सकता है कि वो नए रिपोर्ट के अनुसार पूछा गया हो। तो ये 2020 के रिपोर्ट के अनुसार पाँच जो उत्पादक देश हैं वह हैं, पहले स्थान पे जो है चीन है, दूसरे स्थान पे भारत है, तीसरे स्थान पे इंडोनेशिया है, चौथे स्थान पे यूएसए है और पांचवें स्थान पे ऑस्ट्रेलिया है। वहीं हम देखें भंडारण की दृष्टि से, तो भंडारण की दृष्टि से सबसे बड़ा जो देश हो जाएगा वो यूएसए हो जाएगा, उसके बाद रूस है, तीसरे नंबर पर ऑस्ट्रेलिया है, चौथे नंबर पर भारत है और पाँचवें नंबर पर क्या, सॉरी, चौथे नंबर पर चीन है और पाँचवें नंबर पर भारत है। ठीक है, आइए कुछ और कुछ इनमें संबंधित है इन्हें भी देख लेते हैं। जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका में कोयले का जो सबसे बड़ा क्षेत्र है वो उत्तर अल्पेशियन कोयला क्षेत्र है। यहाँ पर उत्तम कोटि का कोयला प्राप्त होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका के अन्य प्रमुख जो कोयला क्षेत्र हैं जिनमें दक्षिणी अप-, अपलेशियन, पश्चिमी आंतरिक कोयला क्षेत्र, रॉकीज पर्वत कोयला क्षेत्र आदि। ठीक है, जर्मनी में एक प्रदेश है जो काफ़ी फेमस है, वो एक रूर, जिसे हम जर्मनी में एक प्रभाव प्रवाहित होने वाली एक नदी है, उसी नदी घाटी में जो है प्रमुख कोयला क्षेत्र या औद्योगिक क्षेत्र स्थित हैं, जिसे हम रूर बेसिन कहते हैं। और भारत में नागपुर का जो पठार है उसे हम रूर बेसिन कहते हैं। ठीक है, तो जर्मनी में स्थित जो सारलैंड है और फ्रांस की सीमा पर सार नदी में स्थित है। यहाँ कोयला के बृहत निक्षेप मिलते हैं। रुकवा, ये भी याद रखिएगा, रुकवा झील क्षेत्र जो है कि तंजानिया में है। ये आभूषण बनाने योग्य अनेक पत्थरों की प्राप्ति होती है। इनमें एमराल्ड हो गया, मूनस्टोन हो गया, एक्वामैरिन हो गया, एमेथिस्ट है, रूबी है और टोपाज प्रमुख हैं। ठीक है, इस क्षेत्र में कोयला खनन के भी कई कार्य हुए हैं। फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं विश्व के जो प्रमुख कोयला क्षेत्र हैं जहां से अक्सर प्रश्न पूछा जाता है। पहले उन्हें देख लेते हैं, लास्ट में आप, लास्ट में हम लोग ऑब्जेक्टिव प्रश्न को सॉल्व करेंगे, उन्हें आप सॉल्व करना। ठीक है, लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा। चीन के देखेंगे, चीन के जो प्रमुख कोयला क्षेत्र जिसमें शानसी, ठीक है, शानसी, कांसू, होनान प्रदेश, मंचूरिया प्रदेश, हुपे और शानतुंग, शानतुंग और अहनुई, अहनुई, ठीक है, तो ये जो है आपके प्रमुख कोयला क्षेत्र चीन के हैं। अब हम देखेंगे उत्तरी अमेरिका के जो प्रमुख कोयला क्षेत्र हैं, जिनमें सबसे बड़ा जो कोयला क्षेत्र है वो है अपलेशियन। ठीक है, इसके बाद रॉकी पर्वत क्षेत्र है जो कि उत्तरी अमेरिका में है, और इसके बाद प्रशांत तटीय क्षेत्र, और इसके बाद देखें तो इसके बाद आंतरिक क्षेत्र के अंतर्गत जिसमें मिशिगन, मिसौरी, आयोवा, टेक्सास, ठीक है, इन नदी घाटी में मिशिगन, मिसौरी जैसे नदी घाटियों में और आयोवा और टेक्सास आदि क्षेत्रों में। इसके अलावा बृहत मैदान क्षेत्र, खाड़ी तटीय क्षेत्र, इन सभी क्षेत्र जो हैं ये आपके उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत आता है। भारत में वही दामोदर नदी घाटी में, सोन नदी घाटी में, महानदी घाटी में, गोदावरी वर्धा घाटी में, सतपुड़ा क्षेत्र और पूर्वी हिमालय क्षेत्र में ये भारत के प्रमुख कोयला क्षेत्र हैं। आगे हम देखें, अब ये इसे हम विश्व के मैप में आप देख सकते हैं। यदि हम शुरुआत करें चीन के, तो चीन का जो सेंसी या शानसी क्षेत्र है, ठीक है, जेचुआन या सिचुआन क्षेत्र है, ये आपके किस कौन से क्षेत्र के हैं।
तो ये आपका चाइना वाला क्षेत्र है। और कालीमंतान जो कि इंडोनेशिया वाला क्षेत्र है। रानीगंज झरिया वाला जो है क्षेत्र ये आपका भारत के है। वही ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया में न्यू केसल हो गया, न्यू केसल जो कि क्वींसलैंड वाला क्षेत्र में है। और न्यू साउथ वेल्स जो है now new south Wales प्रांत में है, ठीक है। तो ये हो गया आपका इधर के पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है, और ये नॉर्थन ऑस्ट्रेलिया है, और ये साउथ ऑस्ट्रेलियन है, और ये आपका क्वींसलैंड है, और इधर वाला न्यू साउथ वेल्स है, और ये आपका विक्टोरिया वाला क्षेत्र है, ठीक है। अब देखिए अफ्रीका में जो कुछ कोयला क्षेत्र जैसे ट्रांसवाल क्षेत्र है, जाम्बिया है, नाइजीरिया है, और जो मैसिव कोयला क्षेत्र है ये फ्रांस का क्षेत्र है, लंकाशायर ये इंग्लैंड में है, ठीक है। सार नदी घाटी क्षेत्र ये आपका जर्मनी का है, रूर बेसिन ये भी जर्मनी का है, मास्को क्षेत्र ये रूस का है, वही आपका कुजनेट्स ये भी रूस का क्षेत्र है, यूराल को ये भी आपका रूस का क्षेत्र है, डोनाट्स या फिर डोनबास जो क्षेत्र है ये यूक्रेन का प्रमुख क्षेत्र है, यूक्रेन का। और वही कारागांडा बेसिन जो है ये कजाकिस्तान का क्षेत्र है, ठीक है। अब देखिए जो उत्तरी अमेरिका के अंतर्गत है जैसे राकी पर्वत कोयला क्षेत्र है, और उत्तरी अमेरिका में ही अल्पेशियन क्षेत्र है, ये आपका मिसौरी और मिसिसिपी नदी घाटी के क्षेत्र है। दक्षिणी अमेरिका की बात करें तो कोलंबिया हो गया, चिली हो गया, ब्राज़ील हो गया, ये सभी कोयला क्षेत्र दिखाया गया है, ठीक है। अभी कुछ और बचा हुआ है, इन्हें देख लेते हैं, उसके बाद हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। यूक्रेन में जैसे सबसे जो प्रसिद्ध है वो डोनेट्स बेसिन है, जिसे हम डोनबास कहते हैं। रूस का जो क्षेत्र है कुजनेट्स बेसिन, जिसे हम कुजबास कहते हैं, इरकुटस्क बेसिन और पिचौरा बेसिन, आमुर नदी घाटी बेसिन, कांस्क आचिंग्स घाटी और यूराल बेसिन, मास्को टुला प्रदेश और साइबेरिया क्षेत्र, ये सभी रूस के कोयला क्षेत्र हैं, ठीक है। इसके बाद कजाकिस्तान की बात करें तो कजाकिस्तान के अंतर्गत कारागांडा बेसिन जो है ये कजाकिस्तान का हो गया। और जर्मनी की बात करें हम तो जर्मनी में रूर घाटी और सार बेसिन जो कि पश्चिमी जर्मनी में पड़ता है, और सैक्सनी जो है ये पूर्वी जर्मनी में है। ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो now New South Wales, Queensland, Victoria, Victoria का जो लेट्रोबो घाटी है वहाँ पर। इसके बाद पोलैंड की बात करें तो पोलैंड में साइलेसिया घाटी, बेलचाटो, क्राक्रो, बालवरचीज और जिसे हम बाल्डेनबर्ग भी कहते हैं। ये हो गया आपका पोलैंड वाला। और देखिए यूनाइटेड किंगडम के अंतर्गत Yorkshire, Derbyshire, York Derbyshire, Yorkshire, Derbyshire और नटिंघमशायर जो कि इंग्लैंड में है, और नॉर्थम्बरलैंड, डरहम इंग्लैंड और दक्षिणी वेल्स, क्लाइड घाटी जो कि स्कॉटलैंड में है और लंकाशायर जो कि इंग्लैंड में है। ये सभी आपके यूके के अंतर्गत आता है। और फ्रांस के अंतर्गत जो है वो है नॉर्थ पेस, नॉर्थ पेस दे कैलिस और लॉरेन क्षेत्र। और एक और क्षेत्र है जिसे हम मैसिफ कोयला क्षेत्र कहते हैं, यह भी फ्रांस में है। और दक्षिण अफ्रीका में नटाल, ट्रांसवाल और ऑरेंज नदी फ्री स्टेट, इन सभी जो है कोयला क्षेत्र हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें आपको ध्यान रखना है जो हाल के दिनों में चर्चा में रहा है रूस और यूक्रेन के बीच जो युद्ध चल रहा है, तो ये वाला जो क्षेत्र है डोनेट्स बेसिन, ये आपको याद रखना है। रूस के अंतर्गत आपको याद रखना है कुजनेट्स बेसिन, कुजबास, ये याद रखिए। कजाकिस्तान के करागंडा बेसिन, ये याद रखिए। जर्मनी का रूर घाट या सार बेसिन, ये वाला याद रखिए। ठीक है, और ऑस्ट्रेलिया में न्यू साउथ वेल्स, इसे याद रखिए। ठीक है, तो ये सभी आपको याद रखना है। और इसके पहले हमने बताया था चीन के अंतर्गत ये याद रखिएगा, और उत्तरी अमेरिका में अल्पेशियन क्षेत्र याद रखिए, रॉकी पर्वत क्षेत्र रखिए। भारत में दामोदर घाटी, सोन नदी घाटी, महानदी घाटी क्षेत्र, गोदावरी वर्धा घाटी, सतपुड़ा क्षेत्र, पूर्वी हिमालय क्षेत्र, ये सभी आपके कोयला आदि क्षेत्र हैं। ठीक है, अब लास्ट में हम लोग जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न है उन्हें सॉल्व करेंगे। देखिए कोयला एक उदाहरण किस प्रकार का उदाहरण है? ये परतदार चट्टानों का एक उदाहरण है। ठीक है, और निम्नलिखित में से किस चट्टानों चट्टान में कोयला या पेट्रोलियम पाया जाता है? तो परतदार और या फिर अवसादी चट्टानों में। ठीक है, कोयला कच्चा तेल व प्राकृतिक गैस कहलाते हैं, तो किस प्रकार के हैं? तो जीवाश्मिक फ्यूल ईंधन कहलाता है। इसके बाद निम्नांकित कथनों पर कौन सा सही है? तो इनमें दिए गए जो सभी कथन सभी सही हैं, यानी चीन संसार में अग्रणी कोयला उत्पादक क्षेत्र है, यूक्रेन में जो डोनेट बेसिन ये कोयला उत्पादक क्षेत्र है, जर्मनी का सार क्षेत्र जो कोयला उत्पादक क्षेत्र है, और संयुक्त राज्य अमेरिका में जो अल्पेशियन प्रदेश है प्रमुख कोयला उत्पादक क्षेत्र है। इसके बाद डोनाट जो क्षेत्र है किसके लिए प्रसिद्ध है? ये कोयला उत्पादन के लिए क्षेत्र है। अब सूची वन सूची दो को मिलाना है। जैसे सार जो है एक जर्मनी का क्षेत्र है, लंकाशायर यूके का, कुजनेट्स जो है ये आपका रूस का है, और डोनेट जो है यूक्रेन का है। ठीक है, ये सभी कोयला क्षेत्र हैं।
इसके बाद पत्थर के कोयले के भंडार में कौन सा देश अग्रणी है? तो ध्यान रखिए, ऐसे प्रश्नों को हमको अपडेट करते चलना है। तो ये प्रश्न जब पूछा गया था तो काफ़ी पुराना है, जो इसका आंसर चीन है, लेकिन अब फिलहाल में वर्तमान में देखा जाए तो इसमें जो उत्पाद भंडारण के मामले में वो है आपको याद रखना है यूएसए। ठीक है, अगला प्रश्न है, विश्व के कोयले का आधे से अधिक उत्पादन प्राप्त होता है। तो प्रश्नकाल जब पूछा गया था तो उस समय के अनुसार तो आंसर बी होगा, लेकिन वर्तमान में की दृष्टि से इसका उत्तर होना चाहिए सी होना चाहिए। ठीक है, इसके बाद रूर बेसिन प्रसिद्ध जो क्षेत्र है ये कहाँ का है? तो जर्मनी का एक क्षेत्र है। इसके बाद प्रसिद्ध रूर कोयला क्षेत्र जो है वो किस देश का है? तो ये भी आपका ध्यान रखना है, ये जर्मनी का एक क्षेत्र है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस देश में सर्वाधिक कोयला पाया जाता है? ठीक है, तो किस देश में सर्वाधिक, तो भंडारण के दृष्टि से देखा जाए तो सबसे अधिक जो पाया जाता है वो देश में सर्वाधिक कोयला पाया जाता है। देखिए, उत्पादन के मामले में पूछा जाएगा तो चीन है, और भंडारण के मामले में पूछा जाएगा तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर होना चाहिए था क्या, यूएसए होना चाहिए। ठीक है, अगला प्रश्न है, ऐसे प्रश्नों को अपडेट करते चलिएगा। विश्व में सबसे अधिक कोयला उत्पादन करने वाला उत्पादन करने वाला देश कौन है? तो ये चीन है। ठीक है, इसके बाद रुकवा झील क्षेत्र जो तंजानिया का है, इनमें किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? तो ये कोयला के लिए। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा एक जर्मनी का कोयला क्षेत्र नहीं है? तो इसमें रूर घाटी और इसके बाद सार बेसिन और इसके बाद अचेन बेसिन है। ठीक है, तो इनमें जो नहीं है वो आपका बी ऑप्शन। बी जो है लॉरेन बेसिन जो है ये एक फ्रांस का मुख्यतः कोयला क्षेत्र है। ठीक है, शेष इसमें रूर घाटी हो गया, इसके अलावा सार बेसिन और अचेन बेसिन जो है ये जर्मनी का कोयला क्षेत्र है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये रहा आपके जो आज का आर्थिक क्षेत्र से प्रश्न पूछा गया था, जो कोयला से संबंधित प्रश्न पूछे गए उन प्रश्नों को हमने देखा। आगे हम लौह अयस्क से संबंधित जो प्रश्न पूछे गए उन प्रश्नों को हम देखेंगे। जल्दी ही हम अगले वीडियो लेक्चर मिलेंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर करें और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। हम जल्दी ही अगले वीडियो लेक्चर मिलेंगे लौह अयस्क को लेकर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।